नमस्कार साथियों, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज आप सभी के लिए एटग्रेड_अभ्यास_पुस्तिका अंग्रेजी kaksha6 से इसका लास्ट लेसन करने वाली हूँ, जो है आपका lesson12 Birbal And The Washerman, Birbal और धोबी। ये आपका लास्ट लेसन है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इसे करने के लिए जो आपको बुक दी गई है english रीडर, उसमें से lesson12 ठीक से रीड आउट कर लीजिए, उसके बाद इसे फिल करने बैठिए। पिछले सारे लेसन्स करवा चुकी हूँ, प्लेलिस्ट बनी है, प्लेलिस्ट में जाके आप सारे लेसन ठीक से देख लीजिएगा। यदि आप प्लेलिस्ट में ना जा सकें तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप पिछले सारे लेसन्स देख लीजिएगा। First question is, who accepted the king's challenge to stand in the river? नदी में खड़े रहने की राजा की चुनौती को किसने स्वीकार किया? तो दीनू, जो कि एक धोबी था, उसने स्वीकार किया। यहाँ पर दीनू आ जाएगा और सी पे टिक मार्क कर देंगे। Dinu is the right answer. Who brought justice to Dinu? Dinu को न्याय किसने दिलाया? तो दीनू को न्याय दिलाया Birbal ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही रहेगा, यहाँ पर आपको Birbal मेंशन कर देना है। Next question is third, what was Birbal known for? Birbal को किसके लिए जाना जाता था? ये जो क्वेश्चन है इनके एक से या दो शब्दों में आपको उत्तर देना है। His wisdom, उसके ज्ञान के लिए। विजडम का मतलब होता है ज्ञान, हिज का मतलब उसके, उसके ज्ञान के लिए Birbal को जाना जाता था। Write the adverb of loud. Loud का आपको एडवर्ब लिखना है। आप लाउड में एल वाई जोड़ देंगे तो आपका एडवर्ब बन जाएगा। लाउड का मतलब होता है तेज और या तेज आवाज होना, लाउडली का मतलब होता है तेजी से। This is a good opportunity, I should try my luck. Who said this? यह एक अच्छा अवसर है, मुझे अपना भाग्य आजमाना चाहिए, ऐसा किसने कहा? तो ऐसा दीनू ने कहा अपनी पत्नी से। Question 6 is, what do we call a person who works in a king's court? हम एक व्यक्ति को क्या पुकारते हैं जो राजा के दरबार में काम करता है? तो जो राजा के दरबार में काम करता है उसको दरबारी बुलाया जाता है। कोर्ट से बन जाएगा कोर्टियर। कोर्ट का मतलब होता है दरबार और कोर्टियर का मतलब हो जाएगा दरबारी।
तो कोर्ट में आई ई आर जोड़ देंगे तो कोर्टियर लिख जाएगा और ये हो जाएगा आपका दरबार से दरबारी। जो राजा के दरबार में काम करते हैं उनको क्या कहा जाएगा? दरबारी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज सेवन। इन सेंटेंस के जो उत्तर हैं वो आपको एक से दो वाक्य में देना है, यानी कि एक से दो सेंटेंस में लिखना है। Rearrange the words to make a meaningful sentence. ये इधर उधर लिखा हुआ है, इसको आपको राइट ऑर्डर में लिखना है और एक नया वाक्य बनाना है। तो कैसे बनेगा? The water of the river is cold. Water यानी पानी, रिवर यानी नदी, ऑफ यानी का, तो नदी का पानी, इज यानी है, कोल्ड यानी ठंडा, तो नदी का पानी ठंडा है। इस तरीके से इसको रीअरेंज करेंगे, लास्ट में फुल स्टॉप लगा देंगे, पहला अक्षर कैपिटल लेटर बनाना है। इस तरीके से आपको इसे लिख देना है। ठीक है, next question is eight, rewrite the sentence changing both the underline words to plural. Cat underlined है और माउस अंडरलाइंड है, इन दोनों को आपको कैसे लिखना है? प्लूरल फॉर्म में, यानी कि बहुवचन में लिखना है। कैट का मतलब एक बिल्ली, कैट्स का मतलब बहुत सारी, और कैट्स इसका प्लूरल हो जाएगा। माइस का मतलब एक चूहा और माइस का मतलब बहुत सारे चूहे। तो कैसे बनेगा? The cats, cat में एस जोड़ देंगे तो कैट्स हो जाएगा। जम्प्ड अपॉन द माइस, बिल्लियां चूहों पर कूदी, और इसका मतलब हो जाएगा बिल्ली चूहे पर कूदी, यानी कि एक बिल्ली एक चूहे पर कूदी, और यहाँ पे हो जाएगा कि बहुत सारी बिल्लियां बहुत सारे चूहों पर कूदी। ठीक है, next question is nine, use the following words in your own sentences. जो यहाँ पर रिवार्ड लिखा हुआ है, रिवार्ड का मतलब होता है क्या? पुरस्कार या इनाम, और सैडली का मतलब होता है दुखी, दुखी होकर के। तो इन दोनों को इस्तेमाल करके, इन दोनों का यूज करके आपको क्या करना है? एक नया सेंटेंस बनाना है। तो कैसे बन जाएगा कि Akbar gave reward to Dinu, Akbar ने दीनू को इनाम दिया। Dinu was looking Birbal sadly, Dinu Birbal को दुखी होकर देख रहा था। इस तरीके से ये बन जाएंगे। Next question is ten, according to Dinu, Dinu के अनुसार what was a good opportunity for him, उसके लिए एक अच्छा अवसर क्या था? अकॉर्डिंग टू दीनू, दीनू के अनुसार, अकॉर्डिंग का मतलब होता है के अनुसार, standing all night in river's cold water was a good opportunity for him, उसके लिए सारी रात नदी के ठंडे पानी में खड़ा रहना एक अच्छा अवसर था।
Because he was very poor and he needed reward so much. क्योंकि वह बहुत गरीब था और उसे इनाम की बहुत अधिक ज़रूरत थी या बहुत अधिक उसे आवश्यकता थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 11। Look at the picture carefully and answer the questions given below. इस पिक्चर को देखिए, इसमें आपको क्या क्या दिख रहा है। यहाँ पर चिड़ियाँ दिख रही हैं, हाथी दिख रहे हैं, कैमरे दिख रहे हैं, मास्क दिख रहे हैं बंदर वाले, ये जो फुलझड़ियाँ टाइप होती हैं वो दिख रही हैं, ये बॉल दिख रही हैं, यहाँ पर गमला है और यहाँ पर बछड़ा है जिसके ऊपर कौवा बैठा हुआ है और यहाँ पर साइकिल है और यहाँ पर ये दो बच्चे खड़े हैं, ये सामान बेचने वाला है, दरवाजे पर इनकी माँ खड़ी है, यहाँ पर पेड़ है। इसको आप देख लिया आपने। अब इसके बारे में आपको जो प्रश्न है उनके उत्तर आपको देने हैं। देखिए किस तरीके से देना है। Who is standing at the door, तो दरवाजे पर कौन खड़ा है? Children's mother is standing on the door. दरवाजे पर बच्चों की कौन खड़ी है? माँ खड़ी है। तो इस तरीके से लिख देना है। वेयर is crow sitting, जो कौवा है वो कहाँ बैठा हुआ है? तो the crow is sitting on calf's back. बछड़े की पीठ पर जो है कौवा बैठा हुआ है, अभी आपने देखा। What is the man doing, आदमी क्या कर रहा है? Man is selling the toys like balls, birds, mask, small elephant, etc. तो आदमी क्या कर रहा है? तो आदमी खिलौने बेच रहा है, जैसे गेंद, चिड़िया, मास्क, छोटे छोटे एलिफेंट आदि। अभी आपने देखा। How many mask are there, वहां पर कितने मास्क हैं? 5 मास्क आर देयर। देखिए एक बार अपन भी काउंट, काउंटिंग करते हैं कितने मास्क हैं। देखिए 1 2 3 4 5, कितने मास्क हैं? 5 मास्क हैं, ठीक है ना। और माँ कहाँ खड़ी है? देखिए दरवाजे पर, और पीठ पर कौन है? बछड़े के कौवा, ठीक है। और जो आदमी है क्या कर रहा है? टॉयज यानी खिलौने बच्चों के लिए बेच रहा है, ठीक है। वेयर आर चिल्ड्रेन स्टैंडिंग, बच्चे कहाँ खड़े हैं? The children are standing in front of their home. तो बच्चे अपने घर के सामने खड़े हैं। आर का मतलब होता है स्टैंडिंग का मतलब खड़े हुए, इन फ्रंट यानी सामने, देयर यानी अपने, होम यानी घर, ऑफ यानी के। तो बच्चे अपने घर के सामने खड़े हुए हैं, ठीक है। Next and last question of this lesson is 12।
Do you think The Washerman took the right decision to stand in the cold water to get reward? Why? आपको क्या लगता है, आप क्या सोचते हो कि धोबी, धोबी ने सारी रात पानी में खड़े रहने का निर्णय जो लिया, क्या वो सही था इनाम पाने के लिए? यस, हाँ, The Washerman took the right decision. हाँ, धोबी ने सही निर्णय लिया था। बिकॉज, क्योंकि ही वॉज वेरी पुअर, वह बहुत गरीब था। एंड यानी और, ही इज अ वॉशरमैन, और वह एक क्या था, धोबी था। So he has a habit of washing clothes in cold water, इसीलिए ठंडे पानी में कपड़े धोने की उसकी क्या थी, आदत थी। Secondly, by getting this reward his family will be happy always. दूसरी बात, इनाम को पा करके, इस इनाम को पा करके उसकी फैमिली यानी उसका परिवार हमेशा के लिए खुशी हो जाएगा या खुश हो जाएगा, सुखी हो जाएगा, कुछ भी कह सकते हैं आप। इस तरीके से ये सारा लेसन आपका कंप्लीट हो गया। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि कुछ ऐसा हो जो आपके समझ में ना आया हो तो आप कमेंट करके पूछिए, आपको बताया जाएगा। और कौन-कौन इस लेसन को देख रहा है, कौन-कौन इसे अपनी बुक में लिख रहा है, अपना अपना नाम जरूर मेंशन करें। देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।